Hello my YouTube family, welcome to my channel chhotikichhotisiduniya में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज ना तो कोई डीआईवाई लेकर आई हूँ और ना ही कोई डेकोरेशन लेकर आई हूँ। आज तो मुंबई की सबसे बड़ी आर्ट क्राफ्ट फेस्टिवल मैं आपको दिखाने वाली हूँ। जी हाँ, काला घोड़ा। जैसे ही मैं इस डोर पे एंट्री लेती हूँ तो क्या देखती हूँ कि यहाँ ढेर सारे मिल्टन के बॉटल से यहाँ पिलर बना हुआ है जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा था। एंट्री लिया तो डोर भी देखा कि प्लास्टिक के बॉटल से बना हुआ था, मानो ऐसा लग रहा हो कि पूरी मुंबई की प्लास्टिक इधर ही आ गई हो। और ये डोर काफ़ी क्रिएटिव था। इसके बाद एंट्री लेते ही यहाँ के डस्टबिन को भी इतना प्यारा कलर किया था कि बच्चे रो रहे थे फोटो लेने के। अब बताओ, ये टूटे हुए टेबल फैन से इन्होंने स्टैचू बना दिया, यहाँ पे वेस्ट मटेरियल से फ्लेमिंगो बना दिया, ये कार को ग्रास से कवर कर दिया और कार के ऊपर ही फैक्ट्री बना दी। इतना eco friendly, oh my god, it's very nice. अब ये देखो, ये क्या बन है, ये भी आर्ट क्राफ्ट के स्टूडेंट्स ने ही बनाया है, बट ब्यूटीफुल। अगर आपको पता है कि ये चीज़ है क्या तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये है क्या। मुंबई के लोग इजीली बता सकते हैं, बट बाकी स्टेट के लोग मुझे लगता है नहीं बता पाएंगे, लेकिन फिर भी कोशिश ज़रूर करना और मुझे बताना कि ये क्या है जो बच्चों ने बनाया है। उस फिर मैंने यहाँ पर एक कार्डबोर्ड से बना हुआ स्टैचू देखा जो कि काफ़ी प्यारा स्टैचू, लग ही नहीं रहा था कि ये कार्डबोर्ड का है। इसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं यहाँ के स्टॉल में भी घूम लेती हूँ। तो मैं यहाँ मिज़ोरम के स्टॉल में गई जिसमें कि बहुत सुंदर सुंदर इस तरह के पर्स बने हुए थे जो बहुत प्यारे लग रहे थे, लेकिन कॉस्टली था थोड़ा। फिर मैं दूसरे वाले लाइट शॉप में गई जहाँ पर कि ये बहुत क्रिएटिव लाइट बने हुए थे जो बहुत सुंदर हैंगिंग लाइट्स भी थे, अच्छे लग रहे थे, लेकिन कॉस्टली था ये भी काफ़ी। फिर मैंने हैंगिंग गार्डन्स देखा जो यहाँ के स्टूडेंट्स ने बनाया है, काफ़ी प्यारा लग रहा था बीचों बीच। और उसके बाद राजस्थान वाले स्टॉल में कहना ही क्या, इन्होंने तो काव डंग को कैनवास के ऊपर पेंटिंग किया था, उसके ऊपर काफ़ी प्यारा लग रहा था। फिर इसी तरह के पर्स वाले शॉप में, फिर ज्वेलरी शॉप में गई, फिर एक पेंटिंग वाले शॉप में गई जो कि उड़ीसा की पेंटिंग थी, जो कि सिल्क वाले कपड़े में भी और बहुत सारे लीव्स में भी पेंटिंग की हुई थी, जो कि पूरे माइथोलॉजी को शो कर रहा था, काफ़ी प्यारा लग रहा था। फिर एक ज्वेलरी के शॉप में गई जो कि मोतियों की ज्वेलरी बने हुए थे, नेकलेस बने हुए थे, इतनी सुंदर फ्लावर्स उसमें बनी हुई थी, बट काफ़ी महंगा था। जब मैंने इसका प्राइस पूछा तो बहुत प्यारा इनोवेटिव आइडिया से ये बने हुए थे। फिर उसके बाद ये लकड़ी के कुछ स्टैचूज बने हुए थे, यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के हैंडलूम वाले कपड़े भी थे जो काफ़ी अच्छे लग रहे थे, बट काफ़ी कॉस्टली था। फिर मैं एक बंगाल वाले शॉप में गई जहाँ पे कि डिफरेंट टाइप्स के ज्वेलरी, ओ my God, कपड़े से बनी हुई ज्वेलरी काफ़ी प्यारी लग रही थी। और उसके बाद मैं पेंटिंग वाले शॉप में गई जहाँ पे कि क्या पेंटिंग, बहुत प्यारी प्यारी पेंटिंग बनी हुई थी। फिर वॉल हैंगिंग्स, मतलब क्या ही बोलूँ, हैंडमेड इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें काला घोड़ा में बनी हुई थी, बट कॉस्टली काफ़ी थी। फिर उसके बाद मैंने देखा कि अरे भाई इतनी भीड़ क्यों यहाँ पे जमी हुई है, तो फिर मैं थोड़ा आगे आई और मैंने देखा कि यहाँ दो चार स्टैचूज़ रखे हुए थे और स्टैचूज़ को डिज़ाइनर कपड़े पहनाए थे जो कि डिज़ाइनिंग किया हुआ था, काफ़ी अच्छा लग रहा था और इस तरह से हमने इंजॉय किया। तो नेक्स्ट ईयर वापस से काला घोड़ा एंजॉय करने के लिए मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Till then bye bye, take care.